इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे asian granito shares के बारे में, क्यों इसमें इतना गिरावट आ रहा है और क्या इसका वजह है गिरावट का, वो इसमें इस वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं। इस, इस वीडियो में इसका शॉर्ट एनालिसिस करेंगे इस शेयर का और जानने की कोशिश करेंगे क्यों इसमें इतना गिरावट आ रहा है और एज ए investor आपके पास क्या ऑप्शन है करने के लिए, सब कुछ इस वीडियो में हम जानेंगे। तो इस वीडियो में आप बने रहिए। मैं आपको एक डिस्क्लेमर दे देना चाहता हूँ कि इस कंपनी के शेयर्स मेरे पोर्टफोलियो में है, तो हो सकता है कि मैं इसको लेके बायस भी हो सकता हूँ और ये किसी भी तरीके का बाई और सेल का रिकमेंडेशन नहीं है, क्योंकि पैसा आपका है तो ज़रूर आप अपने फाइनेंशियल एडवाइजर से कंसल्ट करके ही कोई फैसला ले। तो इस वीडियो में आप बने रहिए। सबसे पहले ये जानते हैं कि इस कंपनी के फाइनेंशियल्स कैसे हैं। तो सबसे पहले हम देखेंगे इसके quarterly रिजल्ट को, जो कि हमारा सितंबर का अवेलेबल है, दिसंबर का अभी भी पेंडिंग है, अभी भी दिसंबर का quarterly रिजल्ट अनाउंस नहीं किया है कंपनी के द्वारा। तो सितंबर का अगर quarterly रिजल्ट देखेंगे तो इसका रेवेन्यू और प्रॉफिट पिछले कुछ क्वार्टर से लगातार बढ़ता हुआ दिख रहा है, जो कि बहुत ही अच्छा है इस कंपनी के लिए। कोई ऐसा साइन नहीं है कि इस कंपनी में गिरावट देखने को मिल रहा है, जैसा कि गिरावट देखने को मिल रहा है। तो रेवेन्यू पिछले जून के क्वार्टर से इस, इस क्वार्टर में, सितंबर के क्वार्टर में बढ़ा है और प्रॉफिट भी, नेट प्रॉफिट भी बहुत ही अच्छा इंक्रीज हुआ है। लेकिन आपको एक, एक अदर इनकम के तौर पे दिख रहा होगा quarterly रिजल्ट में, सितंबर के रिजल्ट में दिख रहा होगा कि एक अदर इनकम में उनचालीस करोड़ का प्रॉफिट है। अगर इसको आप हटा भी दे, क्यों हटाने के लिए मैं बोल रहा हूँ, क्योंकि अदर इनकम का मतलब होता है कि इस कंपनी का जो प्रॉफिट आया है, जो इनकम के तौर पे ये कंपनी दिखा रही है, वो इसके बिजनेस से नहीं आया। हो सकता है कि कुछ एसेट से इसका, इस, इस कंपनी के प्रॉफिट आए होंगे, या हो सकता है कि इसके इन्वेस्टमेंट से ये प्रॉफिट आए होंगे, इसीलिए कंपनी अदर इनकम के तौर पे ये दिखा रही है। तो इसको भी अगर आप हटा दें, उनचालीस करोड़ को भी इस, इस quarterly रिजल्ट से हटा दें, सितंबर के quarterly रिजल्ट से, तो भी पिछले क्वार्टर से जो आठ करोड़ का जो नेट प्रॉफिट था, उस, उस नेट प्रॉफिट से इस सितंबर क्वार्टर का अगर नेट प्रॉफिट देखेंगे तो उनचालीस करोड़ को हटाने के बाद भी पंद्रह करोड़ का आता है, जो कि बहुत ही अच्छा ग्रोथ माना जाएगा क्वार्टर ऑन क्वार्टर बेसिस पे। अब चलते हैं इसके ईयरली रिजल्ट पे, और ईयरली रिजल्ट में हम देखेंगे ट्रेलिंग ट्वेल्थ मंथ का, इसका देखेंगे कि पिछले बारह महीनों में ये कंपनी कैसा कर रही है। तो अगर इसका ईयरली रिजल्ट पे देखेंगे तो टीटीएम यानी कि ट्रेलिंग ट्वेल्थ मंथ का अगर इसका रेवेन्यू और नेट प्रॉफिट देखेंगे तो हाईएस्ट एवर रेवेन्यू और हाईएस्ट एवर नेट प्रॉफिट इस कंपनी ने जनरेट किया है। और इस, इसमें भी आपको दिख रहा होगा चालीस करोड़ का अदर इनकम, अगर इसको भी हटा दे तो भी इसका नेट प्रॉफिट हाईएस्ट एवर है पिछले बारह महीनों में। यानी कि कंपनी अच्छा बिजनेस कर रही है, रेवेन्यू अच्छा इसका जनरेट हो रहा है, अच्छा नेट प्रॉफिट जनरेट कर रही है। इसमें आपको अगर इसका डेट टू इक्विटी रेशियो भी देखेंगे तो ज़ीरो पॉइंट थ्री सिक्स परसेंट का है, जो कि बहुत ही ज़्यादा नहीं है, ज़्यादा मैनेजेबल डेट है। ऐसा नहीं है कि कंपनी के पास बहुत ही ज़्यादा डेट है और ये कंपनी कर्ज में डूब जाएगी, ऐसा भी नहीं है। कंपनी लगातार अपना रिजर्व बढ़ा रहा है और अपना डेट को लगातार चुका रहा है। हर, हर क्वार्टर में, हर ईयर, ईयर में ये कंपनी अपना डेट को कम कर रहा है, जो इस कंपनी के लिए एक पॉजिटिव साइन है और एज ए investor हमारे लिए भी एक पॉजिटिव साइन है। और कंपनी में ऐसा मुझे कुछ प्रॉब्लम नहीं दिख रहा है इसके फाइनेंशियल्स में और इसके फंडामेंटल्स में। ये, ये फंडामेंटल्स मुझे बहुत ही स्ट्रॉन्ग दिख रहा है, इसके फाइनेंशियल्स भी मुझे बहुत ही स्ट्रॉन्ग दिख रहे हैं।
कैश फ्लो भी, अगर आप इसका कैश फ्लो देखेंगे तो कैश फ्लो भी पॉजिटिव कैश फ्लो है। जो company नेट प्रॉफिट जनरेट कर रही है वो इस company के पास आ रहा है। तो ऐसा सच कोई प्रॉब्लम मुझे नहीं दिखता है जिसके कारण इतना गिरावट आ रहा है। और अगर इसका पीयर कंपेरिजन देखेंगे, जितने भी इसके इस सेक्टर में जितने भी कंपनियां हैं, तो Asian Granito तीसरे या चौथे नंबर पे आती है। पहले तीसरे नंबर पे आते थे, क्योंकि इसका शेयर प्राइस बहुत ही कम हो गया है, तो मार्केट कैप के हिसाब से ये बहुत ही तीसरे नंबर से तीसरे नंबर पर से चौथे नंबर पर चली गई है। फिर भी अगर इसका आप पीयर कंपैरिजन देखेंगे तो ये सबसे अंडर वैल्यूड स्टॉक है, यानी कि सबसे अंडर वैल्यूड शेयर है अपने पीयर कंपैरिजन में। जितने भी इसके ऊपर या जितने भी इसके नीचे आप देख सकते हैं कि पी रेशियो देखेंगे तो ये छः सिक्स एंड हाफ के पी पे ये company ट्रेड कर रही है, जो कि अपने पूरे के पूरे सेक्टर में बहुत सबसे कम है। और अगर इसका अगर आप quarterly सेल्स देखेंगे, quarterly रिजल्ट देखेंगे, quarterly सेल्स देखेंगे, अगर पीयर कंपैरिजन करेंगे, नेट प्रॉफिट अगर पीयर कंपैरिजन करेंगे, तो ऐसा कुछ ज़्यादा का डिफरेंस नहीं है। लगभग दूसरे तीसरे नंबर से इस company का quarterly सेल्स, quarterly रेवेन्यू और quarterly जो नेट प्रॉफिट है वो लगभग सेम ही है, थोड़ा बहुत कम है, तो ज़्यादा कुछ डिफरेंस नहीं है। फिर भी इस company इतना कम पे कम वैल्यू पे ट्रेड हो रहा है, तो कहीं ना कहीं ये एक अंडर वैल्यूड स्टॉक है मेरे नज़रिए से, मेरे ओपिनियन में। अब इसके shareholding pattern देखते हैं कि shareholding pattern इसका क्या कहता है। तो shareholding pattern में अगर देखेंगे तो प्रमोटर का जो शेयर होल्डिंग shareholding है वो पिछले तीन क्वार्टर से कांस्टेंट है, यानी कि कुछ भी बढ़त या गिरावट देखने को नहीं मिला है पिछले तीन क्वार्टर में प्रमोटर्स का। उसके पहले तीन क्वार्टर से पहले इस इसके प्रमोटर्स ने इस company में अपना स्टेक को कम किया था। वो भी उसका भी उसका भी एक रीज़न है कि प्रमोटर्स कुछ मैन्युफैक्चरिंग यूनिट स्थापित कर रहे हैं, यानी कि कुछ मैन्युफैक्चरिंग यूनिट्स बना रहे हैं और कुछ होली ऑन ऑन सब्सिडरी भी वो company के लिए बना रहे हैं जो आगे चल के इसी company के लिए मैन्युफैक्चरिंग भी करने वाली है। इसीलिए उस company के मैनेजमेंट ने बताया था कि वो अपना स्टेक को कम कर रही है। तो पिछले तीन क्वार्टर से भी प्रमोटर का जो होल्डिंग है वो कांस्टेंट है, तो इस इसमें भी कोई प्रॉब्लम मुझे नहीं दिख रहा है। एफ आई एस का होल्डिंग आप देखेंगे तो एफ आई एस का होल्डिंग और डी I S का होल्डिंग बहुत ही कम है, यानी कि नौ के बराबर होल्डिंग है। लेकिन फिर भी अगर आप पिछले क्वार्टर से देखेंगे तो थोड़ा थोड़ा बहुत बढ़ा ही है। ज़्यादातर जो होल्डिंग है इसमें पब्लिक के पास है। ये मेरे लिए कंसर्न का बात है क्योंकि पब्लिक का जो पब्लिक का जो होल्डिंग है इस company में बहुत ही ज़्यादा है, तो ये मेरे लिए पर्सनली जो मेरे ओपिनियन में ये कंसर्न है। फिर भी ओवरऑल देखेंगे अगर shareholding pattern तो ज़्यादा प्रॉब्लम का प्रॉब्लम नहीं दिखता है, क्योंकि अगर प्रमोटर अपना अपने हिस्सेदारी को अगर नहीं घटा रहे हैं तो ज़्यादा नेगेटिव साइंस नहीं है इस company के लिए। और ये company अच्छा ग्रोथ कर रही है, अच्छा बिजनेस कर रही है, अच्छा रेवेन्यू और अच्छा प्रॉफिट जनरेट कर रही है, तो ओवरऑल इस company में सब कुछ सही है। Company ने कुछ लेटेस्ट अनाउंसमेंट भी की है, जैसे कि वो गुजरात में वर्ल्ड का सबसे बड़ा शोरूम बनाने वाला है टाइल्स का, जिसमें उसके company के सारे प्रोडक्ट्स वहां पे आपको देखने के लिए मिलेंगे और ये कुछ लाख स्क्वायर फीट में है। और उसने इस हाल ही फिलहाल उसने सब्सिडरी भी बनाया है। तो कंपनी हमेशा लगातार एक्सपेंशन पे ध्यान दे रहा है, अपने प्रोडक्ट पोर्टफोलियो को लगातार ग्रोथ ग्रो करने पे ध्यान दे रहा है। तो एज सच मुझे नहीं लगता कि इस कंपनी में कोई भी प्रॉब्लम है, लेकिन फिर भी एक जो प्रॉब्लम है वो लगातार इसके शेयर्स में आपको कमजोरी देखने को मिल रहा है, लगातार गिरावट देखने को मिल रहा है। पिछले कुछ दिनों से लगातार इसके शेयर्स में बहुत ही हाई वॉल्यूम के साथ इसमें गिरावट देखने को मिल रहा है। तो ये कहीं ना कहीं एक कंसर्न है सभी इन्वेस्टर के लिए, मेरे लिए भी एक कंसर्न है क्योंकि मैं भी इस कंपनी का इन्वेस्टर हूँ, जैसा कि मैंने डिस्क्लेमर में आपको बताया है। और अगर आप भी इस कंपनी के शेयर होल्डर हैं तो आपके लिए भी कंसर्न है, क्योंकि जब भी कंपनी में इतना गिरावट आता है जो आपके पोर्टफोलियो में होता है तो कहीं ना कहीं आपके मन में घबराहट जरूर होता है कि कंपनी में क्या ऐसा प्रॉब्लम आ गया है कि कंपनी में गिरावट आ रहा है। तो मेरा जो, मेरे ओपिनियन में जो मैंने एनालाइज किया है इस कंपनी को लेके, तो कोई भी प्रॉब्लम मुझे ऐसा अभी तक नहीं दिख रहा है। तो दो कारण हो सकते हैं इस, इस कंपनी के गिरावट में। पहला कारण हो सकता है कि इसके जो quarterly रिजल्ट आने वाले हैं दिसंबर के, हो सकता है कि वो बहुत ही ख़राब हो सकते हैं। और ये मैं सिर्फ एज्यूम करके चल रहा हूँ, ऐसा पॉसिबल नहीं है कि ख़राब ही होंगे, हो सकता है कि अच्छा भी होगा, लेकिन मैं मान के चल रहा हूँ कि अगर बहुत ही ख़राब रिजल्ट हुए उस कारण ये कंपनी के शेयर प्राइस में गिरावट आ रहा है, पहला। और दूसरा जो रीजन हो सकता है, क्योंकि ये बहुत ही अंडर वैल्यूड स्टॉक है, इसके फाइनेंशियल्स और फंडामेंटल्स बहुत ही स्ट्रांग है, कंपनी लगातार ग्रो कर रही है, अपने प्रोडक्ट पोर्टफोलियो में लगातार ग्रो कर रही है, अपने एक्सपेंशन पे लगातार कंपनी ध्यान दे रही है। तो हो सकता है कि जितने भी बिग प्लेयर्स हैं मार्केट में, क्योंकि पब्लिक के पास इस कंपनी के शेयर्स ज़्यादा है, तो जितने भी बिग प्लेयर्स हैं मार्केट में, हो सकता है कि वो इस कंपनी के शेयर्स को मैनिपुलेट कर रहे हैं। वो चाहते होंगे कि इस कंपनी के शेयर्स में गिरावट लाए और गिरावट लाने के बाद जितने भी रिटेल इन्वेस्टर हैं, क्योंकि इसमें रिटेल इन्वेस्टर का हिस्सा ज़्यादा है, तो जो भी बड़े प्लेयर है, जो भी उसको आप जो भी बोलिए, बड़े प्लेयर को आप ऑपरेटर भी बोल सकते हैं, तो ऑपरेटर इसमें कहीं ना कहीं मुझे लगता है कि खेल जरूर कर रहे हैं, इस कंपनी के शेयर्स को बढ़ने नहीं देना चाहते हैं और चाहते हैं कि जितने भी शेयर होल्डर्स हैं, रिटेल शेयर होल्डर्स हैं, वो इस कंपनी के शेयर्स, शेयर से निकल जाए, बेच के निकल जाए और वो वहाँ पे बाई करे, क्योंकि एक मुझे एक वैल्यू बाइंग लगता है, ऐसा मेरा पर्सनल ओपिनियन है, किसी भी तरीके का बाई और सेल का रिकमेंडेशन नहीं है। तो वहाँ पे वो वैल्यू बाइंग करेंगे और फिर इसको जब, जब इसको जब वो अपने पोर्टफोलियो में ऐड कर लेंगे, बल्क बाई कर लेंगे, उसके बाद इसके, इस, इसके शेयर प्राइस में अच्छा ग्रोथ आपको देखने को मिल सकता है। लेकिन फिर भी एज ए इन्वेस्टर्स आपके लिए और मेरे लिए कंसर्न है। तो मैं टेक्निकल्स में तो उतना अच्छा नहीं हूँ, लेकिन फिर भी एक सपोर्ट मैं आपको बता सकता हूँ जो मुझे लगता है कि एक सपोर्ट हो सकता है। 116 का लेवल है जो मुझे लगता है कि एक सपोर्ट का काम कर सकता है। अगर 116 के लेवल को अगर ये कंपनी के शेयर्स में उससे भी ज़्यादा गिरावट आता है तो ये 100 के लेवल तक ये कंपनी के शेयर्स में गिरावट देखने को मिल सकता है। ऐसा टेक्निकल्स में देखने के बाद पता जा सकता है। टेक्निकल्स में मैं उतना अच्छा नहीं हूँ जैसा कि मैंने पहले बताया है। तो आप अपना ड्यू डिलिजेंस जरूर करें, अपने फाइनेंशियल एडवाइजर से जरूर कंसल्ट करें कि आपको क्या करना है क्या नहीं करना है, क्योंकि पैसा आपका है। अगर आपको ज़्यादा डर लग रहा है इसके शेयर प्राइस में गिरावट से, तो आप 115 का stop loss ले सकते हैं जो 116 के सपोर्ट लेवल से थोड़ा सा नीचे है। तो यहाँ पे अगर आता है तो आपको निकल जाना चाहिए।
आप अपने फाइनेंशियल एडवाइजर जरूर कंसल्ट करें। तो आशा करता हूं कि आपके मन में जितने भी सवाल थे Asian Granito shares को लेके, उसके उसके पीछे गिरावट को लेके, क्या उसके पीछे का गिरावट का कारण है, सभी मैंने इस वीडियो में डिस्कस किया है। फिर भी मुझसे कुछ छूट गया है, चाहे फिर भी आपके मन में कोई सवाल है इस शेयर्स को लेके, तो आप कमेंट बॉक्स में कमेंट कर सकते हैं, मैं उसका जरूर जवाब दूंगा कमेंट बॉक्स में। और ऐसे ही इंटरेस्टिंग वीडियो देखने के लिए, ऐसे ही शेयर मार्केट से रिलेटेड वीडियो देखने के लिए, म्यूचुअल फंड से रिलेटेड वीडियो देखने के लिए इस चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। और जितना हो सके अगर आपको अच्छा लगा इस वीडियो तो इस वीडियो को लाइक कीजिए और इस, इस वीडियो को जितना हो सके आप शेयर जरूर कीजिए, क्योंकि जितने भी इसके शेयर होल्डर्स हैं सभी के, सभी के मन में कहीं ना कहीं डर का, डर का माहौल है, क्योंकि जब भी आपके पोर्टफोलियो में शेयर्स होते हैं उसमें गिरावट होता है, बड़ा बड़ा गिरावट आता है, तो कहीं ना कहीं आपको डर लगता है। तो इस, इस वीडियो को जरूर जितना हो सके आप लाइक कीजिए और जितना हो सके शेयर कीजिए, इससे यूट्यूब के एल्गोरिदम को पता चलेगा और ये भी, ये वीडियो और भी लोगों को रिकमेंड होगा। और यहाँ तक वीडियो देखने के लिए आपका धन्यवाद।